और सुहाना होगा बुलेट ट्रेन का सफर समंदर का सीना चीर कर निकलेगी बुलेट ट्रेन मिम्बई से हंदबाद की दूरी महस दो घंटे में जी हाँ देश की पहली बुलेट ट्रेन के जरिये मुम्बई से एहमदाबाद जाने वाले यात्री समंदर के अंदर यात्रा करके और रोमांच का अनुभव कर सकेंगे सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक मुम्बई से एहमदाबाद के बीच 508 किलोमीटर लंबे रेल कॉरिडोर में समंदर के अंदर करीब 21 किलोमीटर की सुरंग बनाई गई है यही नहीं अगर ये पर्योजना साका रूप लेती है तो मुम्बई से एहमदाबाद का सफर सिर्फ दो घंटे में पूरा होगा बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट से जड़े रेल मंत्राले के कदिकारी के मुताबिक मुम्बई एहमदाबाद के बीच 508 किलोमीटर हाई स्पीर रेल कौरिनेटर का 21 किलोमीटर का हिस्सा समुद्र के नीचे से गुजरेगा इस कौरिडोर का अधिकांच हिस्सा एलिवेटेट ट्रैक पर प्रस्तावित है GICA के डीटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट के मताबिक थाने और विरार के बीच ये बुलेट ट्रेन 21 किलोमीटर लंबी समुद्री सुरंग से गुजरेगी इस बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट की अनुमानित लागत 97,636 करोड रुपए है और 81 फीजदी राशी जापान से कर्ज के रूप में प्राप्त होगी कर्ज समझोते के मताबिक रेल के डिबबे, इंजिन, सिगनल एवं बिजली प्रणाली जैसे अन्यूप करणों को जापान से आयत किया जाएगा जानकारी के मताबिक जापान के साथ ये रण समझोता इस साल के अंत तक पूरा होने की उम्मीद है जबकि इस रेल कॉरिडोर का निर्मान 2018 के अंत तक शुरू हो जाएगा अनमेफ न्यूज की रिपोर्ट